Hello children, welcome to A S A Education. आज हम कर रहे हैं chapter two, a gift of chappals, English book grade seven से। हमारे इस वीडियो में इस चैप्टर से जो भी रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स हैं हम उसको डिस्कस कर रहे हैं। हमारा जो शुरुआत है उसमें पहला पार्ट में कॉम्प्रिहेंशन चेक दिया है, तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। What is the secret that Meena shares with Mridu in the backyard? Backyard में मीना ने मृदु से क्या सीक्रेट शेयर किया? तो इसका आंसर है, in the backyard behind a thick bittery berry bush, there inside a torn football lined with sacking and filled with sand lay a very small kitten lapping up milk from the coconut half shell. Backyard में क्या था, उनकी वो जो कड़वी बेरी वाली जो बुश थी उसके पीछे एक फटी हुई जो फुटबॉल है उसमें उन्होंने एक थोड़ी सी सैंड डाल रखी थी और उसके अंदर एक छोटा सा बिल्ली का बच्चा था जो कि कोकोनट की जो शेल होती है आधी उससे मिल्क पी रहा था। They found him outside the gate this morning. और ये जो बिल्ली का बच्चा है ये उन्हें सुबह सुबह गेट के बाहर मिला था। This was the secret Meena shares with Mridu. और यही वो सीक्रेट था कि उन्होंने एक बिल्ली का बच्चा छुपा रखा है बिना किसी को बताए। यही एक सीक्रेट था जो मीना ने मृदु से शेयर किया। अगला क्वेश्चन है, how does Ravi get milk for the kitten? अब रवि जो है किटन के लिए मिल्क कैसे लेके आया? तो when Ravi was taking the glass of milk from the kitchen, Pati saw him. अब रवि जिस समय चुपचाप किचन से मिल्क का ग्लास लेकर आ रहा था तभी पाती ने उसे देख लिया। He made an excuse by saying that he was very hungry and want to drink the milk. अब वो क्या बहाना बनाता, तो उसने कहा नहीं नहीं मुझे बहुत भूख लगी थी और मैं दूध पीना चाहता था इसलिए मिल्क लेके जा रहा हूँ। Pati was little bit suspicious in believing what Ravi told him. लेकिन पाती को जो रवि की बात थी उस पर पूरा यकीन नहीं हुआ, कहीं उन्हें कुछ ना कुछ शक था। In order to mislead her, he drank most of the milk so that she cannot understand the real intention behind it. अब ये बात का एहसास दिलाने के लिए कि नहीं मुझे ही भूख लगी है, मेरे को ही दूध पीना है, रवि ने क्या किया, ज्यादा से ज्यादा दूध जो है पी लिया ताकि पाती को पता न चल सके कि एक्चुअल में वो दूध अपने लिए नहीं बल्कि किटन के लिए लेके जा रहा है। Pati told him to keep the tumbler back, but Ravi requested that he will wash it first and then return it. तो जब वो दूध पी रहा था तो पाती ने कहा अच्छा ठीक है, तुम इसके बाद ये जो टम्बलर है इसका ये धुल के रख देना या वापस रख देना। तो रवि ने कहा नहीं, पहले मैं इसको धोऊंगा और फिर उसके बाद आपको वापस कर दूंगा। तो इस तरीके से रवि जो है किटन के लिए मिल्क लेकर आ रहा था। Who does he say the kitten's ancestors are? Do you believe him? अब वो क्या कह रहा था कि किटन जो है उसके पुरखे कौन है, रवि ने क्या कहा और क्या आपको उसकी बात पे विश्वास है?
तो इसका आंसर है कि this cat is a descendant of none other than Mahabalipuram Rishi cat. ये जो कैट है ये एक्चुअल में इसके पुरखे कौन हैं? कोई और नहीं बल्कि महाबलीपुरम ऋषि कैट के। They worship cats in the ancient Egypt. क्या होता था पहले इजिप्ट में जो कैट्स हैं उनको वर्शिप किया जाता था। This cat is descended from the Egyptian cat god, no goddess Bastet. तो इन्होंने कहा, उसने कहा रवि ने कि ये जो कैट है एक्चुअल में ये इसका जो ओरिजिन है वो इजिप्शियन कैट गॉड से रिलेटेड है, नहीं नहीं गॉडेस से रिलेटेड है। बैस्टेड, बैस्टेड कौन है? बैस्टेड जो है इजिप्शियन गॉडेस है प्रोटेक्शन की। One of the descendants of the cat goddess was a stowaway in one of the Pallava ships and his descendant was the Mahabalipuram Rishi cat whose descendant is Mahendran, that is M P Punnai. अब उसने बताया कि ये जो डिसेंडेंट कैट गॉडेस के थे, एक बार क्या हुआ, पल्लवा का जो शिप था उसमें ये छिप गए थे और इनके जो डिसेंडेंट हैं वो एक्चुअल में वही महाबलीपुरम ऋषि कैट हैं, जिसका डिसेंडेंट कौन है? महेंद्रन। महेंद्रन यानी इस कैट का नाम जो रखा है उन्होंने एम पी पुन्नई। अब आपको इसकी बात पे भरोसा है? खैर आपका अपना मानना है, मुझे तो इस पर भरोसा नहीं है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है जिसमें आपको चार में से करेक्ट आंसर बताना है। Ravi has a lot to say about M P Punnai. This shows that, वो जो है एमपी पुन्नई के बारे में बहुत कुछ बताना चाह रहा था, तो इससे क्या पता चलता है? He is merely trying to impress Mridu, Mridu को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा था। His knowledge of history is sound, knowledge उसकी अच्छी थी हिस्ट्री को लेकर। He has a rich imagination, imagine वो बहुत अच्छा करता था। He is an intelligent time, यानी दिमाग, तेज दिमाग वाला बच्चा था। Which of these statement do you agree disagree to? तो हमारे हिसाब से जो इसका आंसर होना चाहिए वो his knowledge of history is sound, यानी कि उसको जो इतिहास की थी अच्छी जानकारी थी। What was the noise that startled Mridu and frightened Mahendran? अचानक से ऐसी कैसी आवाज हुई कि जो मृदु थी वो एकदम से घबरा गई और महेंद्रन भी जो है वो डरने लग गया। तो इसका आंसर क्या है? Lali learning to play the violin. जो लाली या लल्ली जो थी उसने वायलिन बजाना शुरू कर दिया था, यानी उसके म्यूजिक टीचर जो आए हुए थे उनसे वो वायलिन सीख रही थी, तो वो जो है उसके वायलिन की आवाज जैसे ही आनी शुरू हुई उससे एकदम से मृदु चौंक गई और साथ ही साथ जो महेंद्रन था वो घबरा गया। अब आपका पार्ट टू का कॉम्प्रिहेंशन चेक के क्वेश्चंस हैं। The music master is making lovely voice. Read aloud the sentence in the text that expresses this idea. जो म्यूजिक मास्टर गाना बजा रहे थे उसका साउंड बहुत अच्छी निकल रही थी। तो अब आपको सेंटेंस ये बताना है कि टेक्स्ट में जिसमें ये पता चलता है कि म्यूजिक मास्टर बहुत अच्छा गाना प्ले कर रहे थे या म्यूजिक बहुत अच्छा प्ले कर रहे थे। तो उसका आंसर है the music master's note seem to float up and settle perfectly into the invisible tracks of the melody. ये जो सेंटेंस दिया हुआ है कि जो म्यूजिक मास्टर की धुन थी वो ऐसा लग रहा था जैसे एक फ्लोट कर रही है ऊपर नीचे, बिल्कुल परफेक्टली जो है जो मेलोडी के ट्रैक्स हैं उन पे बड़े अच्छे से सेटल हो रही है, बहुत कानों में सुनने में मधुर लग रही है। It was like the wheels of the train fitting smoothly into the rails and whizzing along.
ऐसा लग रहा था जैसे ट्रेन के जो पहिए हैं वो बड़ी आराम से रेल पे फिट हो जा रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। Had the beggar come to Rukmani's house for the first time? Give reason for your answer. तो इसका आंसर है कि जो बेगर था, he has been coming here every day for the past week and it's time he found another house to beg from. जो बेगर था वो रुक्मणी के घर पहली बार नहीं आया था, वो पिछले हफ्ते से लगातार रोज ही आ रहा था और एक तरह से उसने एक घर ढूंढ लिया था जहां से उसको आसानी से भीख मिल जाती थी। A sharp V-shaped line had formed between her eyebrows. What does it suggest to you about Rukmani's mood? उसकी जैसे होता है ना, जब भौएं बीच में एकदम से गुस्से में करो तो वी शेप लाइन बन जाती है, तो इससे रुक्मणी का मूड कैसा पता लग रहा था आपको? आंसर है a sharp V-shaped line had formed between her eyebrows. Another straight, tighter one appeared in her place of usually soft, pleasant mouth. उनका जो सौम्य सा चेहरा था उसके चेहरे पे बड़ी सख्ती सी दिखाई देने लग गई। गुस्से से उन्होंने जो है अपनी भौएं ऐसी बीच में कर ली जिससे वी शेप बन गई। रीजन क्या था? Rukmani was angry as the children gave the music master's chappal to that old beggar who turns up here. Rukmani गुस्से में क्यों आ रही थी, उनकी शक्ल ऐसी क्यों हो रही थी, उनका गुस्से वाला मूड हो रहा था क्योंकि उन्हें ये बात को सोच के गुस्सा आ रही थी कि बच्चों ने म्यूजिक मास्टर की जो चप्पल है वो उस भिखारी को दे दी जो यहाँ पर आया था। यही सोच के उनको जो है बच्चों को देख के गुस्सा आ रही थी। अब है कंप्लीट the following sentences, आपको सेंटेंसेस पूरे करने हैं। Ravi compares Lalli's playing the violin to. Ravi ने जो है लल्ली का जो वायलिन बजाना था उससे किसकी तुल, से तुलना करी, तो उसका आंसर है the train derailing going completely off track. उसने जो है उसकी तुलना एक रेलगाड़ी से करी जो पटरी से उतर जाती है, बिल्कुल ही अलग थलग जा रही थी। दूसरा है trying to hide beneath the tray of chillies Mahendran. अब महेंद्रन जो है अपने आप को वो जो मिर्चों की ट्रे थी उसके पीछे छिपने की कोशिश कर रहा था। Tipped a few chillies over himself, और ऐसा करने में उसने क्या किया, कुछ मिर्चें अपने ऊपर गिरा ली। थर्ड है the teacher played a few notes on his violin and Lalli. अब जो म्यूजिक टीचर थे उन्होंने कुछ धुन जो है अपनी वायलिन पे बजाई और लल्ली ने क्या किया, Lalli stumbled behind him on her violin which looked quite helpless and unhappy in her hands. अब लल्ली ने भी जो है म्यूजिक मास्टर के पीछे पीछे उस धुन को निकालने की कोशिश करी, लेकिन वो वायलिन उसके हाथों में ऐसा लग रहा था जैसे कितना बेचारा सा और बड़ा नाखुश सा उसके हाथों में लग रहा था। The beggar said that the kind ladies of the household, beggar ने कहा जो काइंड लेडीज है इस घर की, वो turn me away that I can not believe, वो मुझसे कहे कि तुम चले जाओ यहाँ से, ऐसा मुझे विश्वास नहीं है। After the lesson was over the music teacher asked Lalli if, अब जब लेसन खत्म हुआ तो म्यूजिक टीचर ने लल्ली से क्या पूछा, you have seen my chappals my dear, I remember having kept them here. तुमने मेरी चप्पलों को देखा, मुझे याद है मैंने उन्हें यही रखा था। Describe the music teacher as seen from the window. अब आपको म्यूजिक टीचर के अपीयरेंस को बताना है कि वो कैसे दिखते थे अगर उनको खिड़की से देखा जा रहा था।
The music teacher was a bony figure. Music teacher बहुत ही दुबले पतले थे, बिल्कुल स्किनी थे, कोई उनके ऊपर ज्यादा फैट नहीं था, मांस नहीं था। He had a mostly bald head with a fringe of oiled black hair falling around his ear and old fashioned tuft. उनके सिर पे बहुत ही कम बाल थे, बिल्कुल एक तरह से गंजे ही थे, लेकिन हाँ एक हल्की सी लट जो बिल्कुल काले बालों की थी, तेल लगी, वो उनके कान के आसपास गिर रही थी और उन्होंने जो है एक पुराना सा फैशन वाला गमछा पहना हुआ था। A gold chain gleamed around his leathery neck, और उनका जो गला था उसमें एक बढ़िया सी गोल्ड चेन पड़ी हुई थी। And a diamond ring glittered on his hand as it glided up and down the stem of the violin. और जब वो वायलिन बजा रहे थे, उसकी स्टेम को से वायलिन बजा रहे थे, तो उनके उंगली में हीरे की अंगूठी जो है वो चमक रही थी। A large foot stuck out from beneath his gold border veshti edge. अब वो जो धोती पहने थे उसका जो बॉर्डर था बिल्कुल गोल्ड बॉर्डर था, उसके नीचे से उन्होंने अपना जो है जो पैर होता है उसको बाहर निकाला हुआ था। And he was beating time on the floor with the scrawny big toe. और वो क्या कर रहे थे, जैसे होता है ना जब ताल देते हैं तो एक अंगूठे की मदद से वो जो है बड़ा सा उनका जो अंगूठा था उसको जमीन पर हिट कर रहे थे, जिससे वो एक टाइम के अकॉर्डिंग ताल को दे रहे। What makes Mridu conclude that the beggar has no money to buy chappals? अब मृदु को ऐसा क्यों लगा कि वो जो बैगर है उसके पास इतने पैसे नहीं है कि वो चप्पल खरीद सके? तो इसका आंसर क्या है? He stretched out his feet to show large pink peeling blisters on the soles of his bare feet. अब वो जो भिखारी था उसने जब अपने पैर फैलाए, क्योंकि वो बैठ रहा था आराम के लिए, तो उसने जब पैर अपने सीधे किए तो उसको दिखा मृदु को कि उसके पैर जो है वो बिल्कुल बड़े बड़े पिंक हो रखे हैं, उसमें जो छाले पड़ गए हैं, जो फूट गए हैं, और वो उसके पैर जो है वो बिल्कुल नंगे पैर हैं। तो अगर नंगे पैर है, पैरों में छाले पड़ गए हैं, तो इसका मतलब उसके पास इतने पैसे नहीं है कि वो चप्पल खरीद सके। What does she suggest to show her concern? अब ये बताने के लिए कि उसको उस भिखारी को देखकर चिंता हुई तो उसने क्या कहा? I suppose he doesn't have the money to buy chappals, Mridu whispered to Meena and Ravi. Have you got an old pair in the house somewhere? तो मृदु ने कहा मीना और रवि से कि मुझे ऐसा लगता है कि इसके पास चप्पल खरीदने के पैसे नहीं है, तुम्हारे पास कोई घर में पुराना जोड़ी चप्पल का पड़ा है तो उसको जो है लाके अगर हम भिखारी को दे दें तो उसको आसानी हो जाएगी। Have you children? She began, and then seeing they were curiously quiet, went on more slowly, seen any lurking around the veranda? अब ये जो था ये रुकमणी का एक तरह से क्वेश्चन था कि तुमने देखा है बच्चों? जैसे ही उसने बोलना शुरू किया तो उसने देखा ये बच्चे और ज्यादा चुप हो गए, धीमे धीमे आ रहे थे। तो उसने कहा कि तुमने किसी को आसपास बरामदे के देखा?
What do you think Rukmani really wanted to ask? Rukmani जो है एक्चुअल में पूछना क्या चाह रही थी? तो रुक्मणी जो है ये पूछना चाह रही थी कि whether they have seen the chappals, कि तुम लोगों ने जो है म्यूजिक मास्टर की चप्पल देखी है। Why did she change her question? अब उसने जो है अपना क्वेश्चन क्यों बदला? तो उसने अपना क्वेश्चन इसलिए बदला because she saw the children were curiously quiet and went on more slowly. उसे समझ में आ गया था बच्चे बिल्कुल चुप हैं, धीमे धीमे आ रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हुई है, तो इसीलिए उसने अपना क्वेश्चन बदल दिया। What did she think had happened? उसने क्या सोचा क्या हुआ होगा? She thought that children had given the chappals of the music teacher to the beggar. अब रुक्मणी को इस बात का आइडिया लग गया था कि कहीं बच्चों ने चप्पल भिखारी को तो नहीं दे दी म्यूजिक टीचर की। On getting Gopu Mama's chappal, the music teacher tried not to look too happy. Why? अब गोपू मामा की जब चप्पल म्यूजिक टीचर को दी गई तो उन्होंने ऐसा दिखाने की कोशिश क्यों करी कि वो खुश नहीं है? क्यों? In the starting of the chapter, the description of the slippers outside at the doorstep was given. जब हमने चैप्टर शुरू में पढ़ा था तो उस टाइम पे दिखाया बताया गया था कि किस तरह की चप्पलें जो हैं वहां दरवाजे पे रखी हुई थी। Those were grey actually with dust, धूल से भरी हुई थी और बिल्कुल ग्रे हो रही थी। One could see the marks of every toe on the front pair part of each slipper. मतलब अगर हम ध्यान से देखें तो चप्पल पे हर पैर की जो उंगली है, अंगूठा है, उन सबके जो है निशान बने हुए थे, इतनी घिस गई थी वो चप्पलें। The marks were the two big toes were long and scrawny. और वो जो दो बड़े बड़े अंगूठों के मार्क्स थे वो तो काफी बड़े बड़े अंगूठों के दिख रहे थे, डरावने लग रहे थे। Those slippers were of the music teacher, but when he get new hardly worn slippers of Gopu Mama, his eyes lit up. तो वो जो चप्पलें थी वो म्यूजिक टीचर की थी, लेकिन जब उन्हें नई चप्पलें मिली और वो चप्पलें जो गोपू मामा ने बहुत मुश्किल से या कभी कदार पहनी होंगी, तो उनकी एकदम से आंखें चमक उठी। He did not want to show his happiness to everyone. अब क्या था, वो अपनी खुशी क्यों नहीं जाहिर कर रहे थे? क्योंकि उन्हें पता था कि उनकी चप्पलें तो बहुत पुरानी हैं, घिसी हुई हैं, अब बदले में उनको नई चप्पलें मिल रही हैं, तो वो ऐसे दिखाने की कोशिश कर रहे थे जैसे मानो अच्छा ठीक है मिल गई कोई बात नहीं, मेरी तो पुरानी चप्पलें बहुत अच्छी थी, तो मैं क्या पता कितनी महंगी थी। तो वो जानबूझ के ऐसे कर रहे थे क्योंकि उनको पता था कि उनकी चप्पलें बिल्कुल घिसी हुई हैं और वो किसी को ये नहीं शो करना चाह रहे थे कि मेरी चप्पलें जो हैं वो पुरानी थी, उनको तो नई मिल गई, तो उन्होंने ऐसे दिखाया नहीं मेरी पहली वाली चप्पलें जो हैं वो ज्यादा वैल्यूएबल थी। On getting a gift of chappals, the beggar vanished in a minute. Why was he in such a hurry to leave? अब जैसे ही चप्पलें मिली तो वो जो भिखारी था वो एकदम से क्यों गायब हो गया, मतलब फटाक से चला गया वहां से, उसको इतनी जल्दी क्यों हुई भागने की वहां से? The sun was hot, the tar has melted on the road. क्या हुआ था, गर्मी बहुत ज्यादा थी और जो सड़क का तारकोल होता है वो भी पिघल रहा था। He stretched out his feet to show large pink peeling blisters on the sole of his bare feet. अब उसने जब अपने पैर दिखाए थे तो उस टाइम पे दिख रहा था कि उसके पैरों में छाले पड़ गए हैं और बिल्कुल फट गए छाले, नंगे पैर है वो। He raised his eyes and looked fearfully at the road gleaming in the afternoon heat. अब उसको जब जाने के लिए कहा जा रहा था तो बार बार उसकी निगाहें सड़क पे जा रही थी। वो इतना डर के उस सड़क की तरफ देख रहा था कि मैं कैसे जाऊं, मेरे इतनी ज्यादा गर्म हो रहा है और मेरे पैरों में छाले पड़ गए, मुझसे चला नहीं जा रहा नंगे पैर। When Ravi gave him slippers, the beggar stared at the slippers, hurriedly flung his towel over his shoulder, pushed his feet into them and left, muttering a blessing to the children as now he can walk easily on the road. अभी क्या था, जैसे ही रवि ने उसको चप्पलें ला के दी तो जो बेगर था उसने चप्पलों की तरफ देखा, क्योंकि उस वक्त उसकी नीड क्या थी, चप्पलें, ताकि वो सड़क पे चल सके। तो उसने फौरन क्या किया, चप्पलों को जो है देखा, अपना जो टॉवल था उसको शोल्डर पे डाला और उसने अपने पैर जो है उस चप्पल में डाल के देखे। अब जब बिल्कुल फिट आ गए उसके, तो उसने क्या किया, बच्चों को जैसे धन्यवाद देते हैं, आशीर्वाद देते हैं, वो दिया और जल्दी जल्दी जो है रोड की तरफ चला गया, क्योंकि अब उसको रोड पे चलने के लिए आसानी हो गई थी। भाई गर्मी में अगर आप नंगे पैर चलो तो आपको तकलीफ क्या दे रहा है कि पैर में कुछ हो तो सड़क की गर्मी नहीं फील होगी। तो वो जो बार बार वहां आके बैठ जाता था वो इसीलिए बैठता था क्योंकि उसको आगे इतनी गर्मी में चला नहीं जाता था। लेकिन जब उसके पास चप्पल मिल गई तो वो आसानी से चल सकता था, तो इसीलिए वो फिर वहां पर नहीं रुका और जल्दी से वहां से निकल गया। Walking towards the kitchen with Mridu and Meena, Rukmani began to laugh. What made her laugh? अब जब किचन की तरफ वो मृदु और मीना के साथ आ रही थी तो रुकमनी हंस क्यों नहीं थी, क्या ऐसी बात थी जो उनसे हंसी आ गई? तो walking towards the kitchen, she suddenly began to laugh due to the way the music teacher left the house in new slippers and also that Gopu Mama doesn't wear his chappals to work, but he was always in such a hurry to throw off his shoes and socks and get his chappals as soon as he comes home. अब जैसे ही वो किचन से जा रही थी किचन की तरफ, तो उनको हंसी इसलिए आई क्योंकि उन्हें पता था कि जो म्यूजिक मास्टर हैं उनकी चप्पलें बिल्कुल घिसी हुई थी और उनको नई चप्पलें मिलने के बाद वो जिस तरह से कर रहे थे, फटाक से उन्होंने चप्पलें दी पहनी और चले गए वहां से बिना ऐसे दिखाए हुए कि अरे मेरी तो पता नहीं बड़ा दुख हुआ, मेरी चप्पलें कहाँ चली गई और बहुत अच्छी थी। वही सोच सोच के उनको हंसी आ रही थी। दूसरा उनको ये लग रहा था कि जो गोपू मामा है, अच्छी बात ये हुई कि वो चप्पल जो है काम पर पहन कर नहीं गए, पर जब वो घर आते हैं तो वो आते ही सबसे पहले अपने जूते उतारते हैं, मोजे उतारते हैं और चप्पल पहनते हैं। तो उनको ये सोच सोच के लग रहा था कि अब क्या होगा, What's your mama is going to say in the evening when I tell him I gave him chappal to the music master. तो वो यही सोच सोच के हंस रही थी कि अब मैं मामा को शाम को क्या बताऊं कि मैंने उनकी चप्पलें जो हैं वो म्यूजिक मास्टर को दे दी हैं। तो यही सब बातें जो थी उनके माइंड में आ रही थी और उसी को सोच सोच के वो हंस रही थी। अब ये जो क्वेश्चन है, read the following sentences. If she knows we have a cat, Pati will leave the house.
अगर ये पता चल गया कि हमारे पास कैट है तो पाती घर छोड़ के चली जाएगी। She won't be so upset if she knows about the poor beggar with sores on his feet. वो बहुत ज्यादा नाराज नहीं होगी अगर उन्हें ये पता चलेगा कि जो भिखारी था गरीब वाला, उसके जो है पैरों में छाले पड़ गए थे। If the chappals do fit, will you really not mind? अगर चप्पल बाई चांस आपके बिल्कुल सही पैरों में फिट हो जाती तो क्या आपको बुरा, आप इस बात का बुरा नहीं मानती, आपको फर्क नहीं पड़ता? Notice that each sentence consist of two parts. अब यहाँ पर क्या है, हर सेंटेंस के दो पार्ट दिए हैं। The first part begins with if, it is known as if clause. तो हर पार्ट जो है सेंटेंस का वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, मतलब पूरा सेंटेंस दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। तो जो पहला पार्ट है वो इफ से शुरू होता है, इसको बोलते हैं if clause. Rewrite each of the following pairs of sentences as a single sentence. Use if at the beginning of the sentence. अब आपको यहाँ क्या करना है, हर सेंटेंस का जो पेयर दिया है उसको सिंगल सेंटेंस में कन्वर्ट करना है। इफ की शुरुआत आपको स्टार्ट सेंटेंस के स्टार्टिंग में करनी है। पहला सैंपल के दिया है walk fast you will catch the bus. तो उसका आंसर क्या है, if you will walk, if you walk fast you will catch the bus. तेज अगर ते, तेज चलोगे तो तुम बस पकड़ पाओगे। दूसरा एग्जाम्पल दिया है don't spit on the road you will be fined. If you spit on the road you will be fined. अगर तुम सड़क पर स्पिटिंग करोगे तो तुम पर जुर्माना लगेगा। तो अब यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं वो क्या है, don't tire yourself now you won't be able to work in the evening. तो आंसर क्या होगा, if you tire yourself now you won't be able to work in the evening. अगला है study regularly you will do well in the examination. उसका आंसर क्या है, if you study regularly you will do well in the examination. Third है work hard you will pass the examination in the first division. If you work hard you will pass the examination in the first division. Fourth है be polite to people they will also be polite to you. इसका आंसर क्या है, if you will be polite to people they will also be polite to you. Finally fifth क्या है, don't tease the dog it will bite you. Answer, if you will tease the dog it will bite you. Next है fill in the blanks in the following paragraph. अब ये जो फिल इन the blanks दिए इनको फिल करना है। Today is Sunday, I am wondering whether I should stay at home or go out. आज संडे का दिन है, अब मैं यही सोच रहा हूँ कि मैं बाहर जाऊं या घर पे रहूं। अब इसका फिल इन the blanks कैसे फिल करने हैं, if I dash out I dash the lovely Sunday lunch at home. तो आंसर क्या आएगा, if I go out I will miss the lovely Sunday lunch at home. If I dash for lunch I dash the Sunday film showing at Archana Theatre. If I stay for lunch I will miss the Sunday film showing at Archana Theatre. I think I'll go out and see the film only to avoid getting too fat. उन्होंने कहा फाइनली ठीक है मैं बाहर जाता हूँ, पिक्चर देखता हूँ, जिससे मैं जो हूँ मोटा भी नहीं होऊंगा।
Complete each sentence below by appropriately using any one of the following. अब आपको यहाँ पर इन तीनों में से ऑप्शंस में से एक लगाना है सेंटेंस के अंदर। If you want to, if you don't want to, if you want him to. तो पहला है don't go to the theatre. Answer क्या होगा? If you don't want to. He will post your letter. Answer if you want him to. Please use my pen. Answer if you want to. He will lend you his umbrella if you want him to. My neighbor Ramesh will take you to the doctor if you want him to. Don't eat it if you don't want to. Next है discuss in small groups. If you want to give away something of your own to the needy, would it be better to ask your elders first? अगर आप अपनी तरफ से कोई चीज देना चाहते हैं किसी भी नीडी को, तो क्या ये जरूरी नहीं होगा कि आप पहले बड़ों से पूछें? तो आंसर है yes, we have to ask our elders first before giving anything to the needy. आप जरूरतमंद की मदद करो, लेकिन पहले पूछ तो लो अपने बड़ों से कि देना क्या है, किस तरीके से उसको चीज से मदद किया जा सकता है। दूसरा है if there is someone of your age in the family who is very talkative, do you find him or her interesting and impressive or otherwise? Share your ideas with others in the group. अब ये अगेन आपके ऊपर है, आपको ये आंसर खुद करना है। सैंपल के लिए हम बता रहे हैं, my cousin is very talkative in the family. अभी हमारी जो फैमिली है उसमें जो कजन है वो बहुत टॉकेटिव है। He find it's very difficult to sit quietly for five minutes as well. पांच मिनट के लिए भी चुप होना उनको बहुत भारी पड़ता है। We don't feel him like every time talking, but his knowledge is far better than us and he want to share his knowledge with us. अब हर वक्त हमें नहीं अच्छा लगता कि वो बात करें, लेकिन क्या है वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, उनके नॉलेज बहुत ज़्यादा है और वो हमेशा अपनी वो जो नॉलेज है उसे हमसे शेयर करना चाहते हैं। He is always talk on new topic which is quite interesting to listen and impressive also. जब भी वो बात करते हैं कोई नए टॉपिक पे करते हैं जो सुनने में बड़ी अच्छी लगती है और बड़ी मतलब इसे प्रभावित करने वाली होती है। But every time sharing only knowledge and no general talks is sometimes irritating. अब आप किसी से भी बात करो, वो हर वक्त नॉलेज ही शेयर करता रहे, कोई जनरल बात ना करे, तो वो जो है ना सुनने में कई कई बार अजीब सी लगती। तो ये अपनी हमारी फीलिंग्स है, आप अपनी तरीके से अपनी फीलिंग्स को लिख सकते हैं। Has Rukmani done exactly the same as the children? In your opinion, then it is right for one party to blame the other? क्या रुक्मणी ने एग्जैक्टली वही किया होता जैसा बच्चों ने किया? तुम्हारी नजर में क्या ये सही है एक पार्टी दूसरे को ब्लेम करे? ये भी आपको खुद सोचना है। Rukmani was also a kind hearted lady but would not have done the same thing like the children. अब कहने को रुक्मणी अच्छी थी, वो भिखारी रोज आता था उसको मना नहीं करती थी, लेकिन उन्होंने जैसा बच्चों ने किया वो नहीं करती वो। If she had to give slippers to the beggar, then she might have given those spare slippers which were either old or not in use or not of the music teacher. अगर बाई चांस उनको भी मन आता कि वो भिखारी को चप्पल दे दे, तो वो क्या करती, वो ऐसी चप्पल ढूंढती जो घर में बिल्कुल पुरानी पड़ी होती, यूज नहीं हो रही होती, या फिर जो उनके पास बिल्कुल ही बेकार होती उसको देती? हाँ, वो म्यूजिक टीचर की तो चप्पल नहीं उठा के दे देती। No, it's not right for one party to blame the other because just as the coin has two faces, same way what children did was the deed of kindness shown to the beggar as per their age and thinking. अब मेरे हिसाब से ये भी सही नहीं है कि हम एक जना दूसरे पे ब्लेम लगाए, क्योंकि सिक्के के दो पहलू होते हैं। अब जो बच्चों ने किया वो भी एक अच्छी काइंडनेस की एक्ट थी, लेकिन उन्होंने वो किया जो उनकी समझ थी, जिस तरह की उनकी उम्र थी, उनको जो समझ में आया उन्होंने उस हिसाब से एक्ट किया, क्योंकि उनको भी भिखारी को देखकर दया आई कि उसके पैरों में छाले पड़ गए, तो उनको पहले उन्होंने ट्राई किया कि भाई मेरी चप्पलें बहुत छोटी हैं, तो जो चप्पल उन्होंने देखी उन्होंने उसको उठा के दे दिया। तब उनके माइंड में ये नहीं आया कि वो किसकी चप्पल है, उनको सिर्फ उस टाइम पे भिखारी का दर्द दिखा। Read the following. A group of children in your class are going to live in a hostel. अब कुछ बच्चे जो हैं आपके क्लास के वो हॉस्टल में रहने जा रहे हैं। They have been asked to choose a person in the group to share a room with. अब उन्हें बोला गया एक इंसान को चुनो चुनो जिसके साथ तुम अपना रूम शेयर करोगे। They are asking each other questions to decide who they would like to share a room with. अब वो आपस में कुछ क्वेश्चंस पूछ रहे हैं जिस ये डिसाइड करने के लिए कि वो किसके साथ अपना रूम शेयर कर सकते हैं। Ask another questions about likes, dislikes, preferences, hobbies, personal characteristics. अब आपको इसके बाद ये बताना है कि उनकी क्या लाइक्स हैं, डिसलाइक्स हैं, प्रेफरेंसेस हैं, हॉबीज हैं, उनकी खुद की कैसी कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये सब एक दूसरे से क्वेश्चंस में पूछना है। Use the following questions and sentence openings. अब आपको इसमें इस्तेमाल क्या करने हैं, जो सेंटेंसेस दिए गए हैं और ओपनिंग्स और जो क्वेश्चंस हैं। पहला है what do you enjoy doing after school. School के बाद तुम क्या करना पसंद करते हो? तो जो जवाब देगा वो क्या कह रहा है, I enjoy playing with my Lego after school. मुझे लीगो से खेलना पसंद है स्कूल के बाद। What do you like in general? तुम्हें जनरल क्या पसंद है? I like to play, read books, listen to music, watch cartoons. अब मुझे खाली समय में क्या अच्छा लगता है? खेलना है, बुक पढ़ना है, म्यूजिक सुनना है या कार्टून्स देखना। Do you play any game? कोई गेम भी खेलते हो? I don't like to play outdoor games mostly. मुझे आउटडोर गेम्स नहीं पसंद, मैं इंडोर गेम्स ज्यादा पसंद करता हूँ। Would you mind if I listen to music after dinner? तुम्हें बुरा तो नहीं लगेगा अगर मैं डिनर के बाद म्यूजिक सुनूं? I wouldn't mind listen to music after dinner as it is very relaxing. मेरे को क्या बुरा लगेगा, बल्कि म्यूजिक सुनना तो डिनर के बाद बहुत अच्छा लगता है, एक रिलैक्सिंग सी होती है। What it be all right if I, will it be all right if I, क्या सही होगा अगर मैं? It's just fine with me, I can adjust, no problem. मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं, I can adjust. Is there anything you dislike particularly? कोई ऐसी चीज जो तुम्हें नहीं पसंद? Well, I can't share my personal things with anyone. हाँ, मुझे अपनी पर्सनल चीजें किसी से शेयर करना पसंद नहीं है। Do you like to attend parties? तुम्हें पार्टीज अटेंड करना पसंद है? Oh, I love to attend parties and enjoy going with friends. मुझे बड़ा अच्छा लगता है पार्टीज अटेंड करना, फ्रेंड्स के साथ बाहर जाना। Would you say you are तुम क्या कहना चाहोगे कि तुम, I think I am very cool, मुझे लगता है मैं बहुत कूल हूँ। तो ये था आपका चैप्टर की एक्सरसाइज, क्वेश्चन आंसर्स। आपको अच्छे लगे, समझ में आए, सब्सक्राइब करो हमारा चैनल ASA Education. Bye.